मंदे मातर मंदे गव मातर मंदे व्रक्षम किसानु भाईयों मैं आज आपको शांदर मसिंग नुमेटिक प्लांटर के वारे में बता रहा हूँ जो 200 ग्राम राई एक एकड में बो देता है और बंपर पैदावार होती है और यह आज मैं आपको लाइव दिखाने वाला तो कि सिंग सर बताएंगे तो आएक सबसे फहले हम चलते सिंग सर के पास गस नमस्कार से जड़कार है जो यहां पर कराहिए और स्वाघ्ल सब्सकलर करते हैं तो आज आप सर मेंत चार्वी स्वी चॉड़ी बनी हुई है और मेंतर द्वारा दाइसो गराम से एक एकड़ में वोईगी इसकी पूरी संचेब जानकारी और इस मशीन की पूरी टेक्नलोजी के बारे में सर बताएंगे तो सर नमस्कार थोड़ा से संचेब जानकारी जैसा आप देख रहे हैं कि यह जो मसीन है इसको हम लोग बोलते हैं निमेटिक इस समय में लेबर के उपलबता नहीं हो पाती है कई बाल और हम वहाई समय से नहीं करते हैं तो हमारी खेती में उत्पारन कम होता है उसी को ध्यान में रखते हुए आप यह जो देख रहे हैं निमेटिक प्लांटर यह मसीन है जो जितने हमारे गोल दाने के बीज होते हैं चाहे हम बात करें चाहें हम बात करें चाना सरसो भिंडी थे बाद मूं की बात करें मूं है मसूर यह जितने भी गोल दाने वाले बीज हैं जिसके लिए बहुती मसीन के लिए रहे हैं तो यह जो आप देख रहे हैं कि इसमें सबसे पहले तो हम लोग एक बेड तयार करते हैं चार फिट की बेड रहती है और यह जो चार फिट की बेड है इसी पर यह मसीन जो काम करती है और जब हम बेड बनाते हैं बेड बनाने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है क तो अभी हम लोग देख रहे हैं यह सर्सों की बुवाई यहां पर की जा रही है और यह जो सर्सों की एक उन्नत किस्म है आरेक जीरो सास्तों उन्चास जो इसकी उत्पारण चमता है वो 28 से 30 कुंटल प्रती हेक्टेर की है साथ ही इसमें जैसे गर हम पारंपरी के विदी से कि एकड़ का उपयोग ञाता हैं और 2 kg हो जाता है और 847 जानेरे हैं और युसे वुठ देखे की जा किसान होते हैं लौग चरला फेग देते हैं और जब च्छर्रा फेगते ह। सर्सो吗 हो मातरा में चुकि 2 kg बीज रहता है तो सही तरीके से बुवाई नहीं होपाती है यह महसीन है इसमें कि मात्र 500 g बीज एक एक एकड़ के लिए परयाप्त होता है 200 ग्राम यह जो आप लोग देख रहे हैं इसमें की डो यह जो बाक्स है दो लाइन में स्तली जो यह चार फिकिक ग्राइब है जो कतार से कदार की दूरी है वो 2 फिकी रहती है। और यह सीधे-सी ОнईUS गिरता है तो उसमें हमारी फसल भी अच्छी रहती है उत्पादम भी बहुत अच्छा मिलता है वह एक एकड़ के लिए प्रती एकड़ के लिए तो जैसकी नियूनतम पैदावार जो आती है दस कुंटल से बारे कुंटल और अधिकतम जो पैदावार है यह बारा से लेके 18 कुंटल तक अगर हम सर एवरेज 15 कुंटल भी मान लें तो क्या रेट बहुत जाता है प्रती एकड़ सर अभी हम लोग देखेंगी जो सरसो राई का जो रेट है विकत दो सालों से गरम देखें तो पांच से छे हजार रुपए कुंटल से कम नहीं है तो साथ हजार रुपए का हमको पानी देते हैं पूरी बेड कोम अच्छे तरीके से तर कर देते हैं उसके बाद यह जो नाली है इसमें हम रेला पानी चोड़ देंगे जो जगह है वहां तक पानी पहुंच जाएगा और परयाद नमी बनी रहेगी ताकि अंक्रण जो है अच्छे तरीके से पानी देना प हम लोग सिचाई करेंगे चुकि यह सिंचित में लगा रहे हैं तो 30-35 दिन में एक सिचाई होगी और फिर दूसरी सिचाई 60-65 दिन तो तो मतलब तीन पानी देना पड़ता है और कितने महिनी की फसले सरी है यह जो किसमें इसका जो आओधी है 125-130 दिन में पक्के तयार हो तो अभी मान ले आज हम लोग जो बुवाई कर रहा है आठ नॉमबर के दिन है तो यह मान के चलें कि चार महिने के आज सपास नहीं दिसमबर यह 20 मार्च के आज सपास ही हमारी पक्के तयार इसको किसे को कटाई करना तो यह हर्वेश्टर से हो जाती है आसानी से और आज हम देखें कि केवल अनाज अनाज वाली जो फसले ले रहे हैं उससे हमारी खेत की गुडवत्ता जो है प्रभावी तो इसमें अगर हम दलहन तिलहन फसल का अगर हम फसल चक्र में समावेश कर रहे हैं तो हमारी जमीन के उत्पादक्ता भी पढ़नी रहेगी क्यों के लिए भी हम लोग सिड्डिल का उप्योग कर रहे हैं जो हमारी नार्मल सिड्डिल आती है उसमें पंजा लगाएंगे और वो पंजे को वो निदाई करते हुए चलेगा और बीच में हम थोड़ी सी खाद भी डालेंगे और खाद भी इसी बेड़ मेरा मानना है कि वैसे जो अपना सरसोता बहुत गरम होते तो उसका कचर आसपास वैसे जादा नहीं होता जादा नहीं होता अचा आप बता लिए इस में की खाशियत की बिल्कुल इसमें फिट से फिटन आप सकते और प्रॉपर क्या उसके सिस्टम रहता है क्योंकि राही बहुत पतली होती है सर इस जो इसमें जो सिस्टम बना हुआ इसमें अलग-अलग डिस्टेंस की और अलग-अलग सीड का हमें मेजर्मेंट करके और उसका एडजस्टमेंट कर सकते हैं और जब हम एडजस्टमेंट कर देते हैं तो और उसकी बात दूरी का भी एडजस्टमेंट कर देते हैं जितन प्रति एकड इसका खर्चा जो हमारे किसान बाइस को उपयोग में ला रहे हैं उन्हें बताया था कि 1200-1300 रुपे प्रति एकड प्रति एकड लेता है और कित्ती बड़ी जमीनों बहुत आराम सी हो जाती है आसानी से बस इस कर दें दूसरी चीज यह देखिए कि हम सामार ने जो पदद से बुगाई करते हैं दो किलो बीज लगता है इसमें मात्रट 200 ग्राम बीज लग रहा है तो लागत बीज से हमारी जो बचले हैं अगर हम मसीन का उपयोग कर ले रहा है तो बाद बराबर हो जाएगी क्योंकि बी दिश्टेंस है जो दूरी है और पौधों का अंकुरान कितना अच्छे तरीके से उगा है तो देखिए सर ने कितने अच्छी चीज बताए कि यह नुमिटिक प्लांटर है अदबुध है 200 ग्राम बीज से एक एकड की पूरी आपकी बोनी कर देता है मातर 1200 रुपे का ठेका मतब एक एकड का खर्चा इसमें आता है और सिर्फ 200 ग्राम में उत्पती आपको नॉर्मल जो आप राई लगाते उससे लगबग डवल मिलती है और बो लाइन बनती है चार फिट का यह आपको यह बनता है और पानी भी हमको सिर्फ दो लगता है और बहुत अच्छे से इस आपके बड़ी हो जाए तो दूसरी चीज आती भी नहीं है तो यह देखिए मशीन कितनी शांदार है और अपने आप में अध्वुद है या आपको चलते हुए देखेगी इसमें लोगों ने मात्र एक किलो बीज डाले हुए है एक किलो बीज उसका मेजर्मेंट ही रहता ह किलो बीज डाल दिया अब यह सेटिंग हो चुकी इसमें जो जिस प्रकार से सेट किया गया है तो यह किलो बीज पूरा चार एकड़ के लिए परयापत है तो देखिए कितनी शांदार मसीन है यह चके लगे हुए सरी चलते हुँ दिखाएंगे आपको कैसे यह रेस में कित और इसका आगे का भी वीडियो में पूरा देखाऊंगा यह पार्ट वन है कि कैसे यह कैसे इसकी बड़ी होती जारी कैसी इसके निंदाई करना कैसी आपका बीज गराएगा बिलकुल एक पर्टिकुलर डिस्टेंस में रखेगा स्केल टू स्केल और मात्र 200 ग्राम में पीच का पूरा पैसा बच जाएगा आपको बैट राइजर में आपको नॉर्मल जो पदती से करते हैं उससे आपको डबल पैदावार मिलेगी पानी कम लगेगा और चूकि एक चार फिट के मिड़े में एक एक फिट की दूरी में लग रहा है तो आप अपने टेक्टर कल् लिए बहुत बड़ी स्तर में बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं जय हैं